नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। वीडियो आप सभी शिक्षा मित्र साथियों के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के बीच में वर्तमान की एक बेहद ही बड़ी खबर साझा करेंगे। हाल ही के अंदर एक महत्वपूर्ण सूचना है, एक न्यूज़पेपर की कटिंग है, एक नहीं बल्कि तमाम न्यूज़पेपर की कटिंग्स हैं। पूरे भारत में ये मुद्दा अब छा चुका है, शिक्षा मित्र एक बार फिर से पीक पर पहुंच चुके हैं। फिलहाल के लिए वर्तमान की बड़ी खबर जिसके ऊपर मैं चर्चा करूंगा आगे वीडियो के माध्यम से आपके बीच में उपस्थित होगी। सभी साथियों से एक अनुरोध है, वीडियो को आप पूरा देखें। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, आप इसे सब्सक्राइब भी कर लें। अब चलते हैं अपडेट पर। साथियों, अपडेट आपकी स्क्रीन पर है, न्यूज़पेपर की कटिंग एक आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि शिक्षा मित्रों के मानदेय वृद्धि के लिए शासन बनाएगा कमेटी। यही आश्वासन था, यही लिखित आश्वासन था जो कि आज एक पत्र के रूप में आप सभी के बीच में है। विशेष सचिव जी के द्वारा दिया गया, निदेशक जी के द्वारा ये आदेश आपके लिए जारी किया गया। लेकिन अब यहाँ पर सोचने वाली बात आती है कि क्या ये वास्तविक रूप में संभव है, क्योंकि अगर ये पहली बार हुआ होता, एक बार ये बातें हुई होती तो फिर हम मान भी लेते कि हाँ चलिए ये बातें उचित हैं, हो सकता है सरकार हमारे लिए कुछ ना कुछ सोचे। लेकिन इसके पहले भी सरकार ने आप सभी के मध्य में इसी प्रकार से कुछ बयान जारी भी किए थे। इसी, इसके पहले भी कमेटियां बनाई गई थी छः साल पहले उप मुख्यमंत्री जी डॉक्टर दिनेश शर्मा जी की अध्यक्षता में, और आज तक ये नहीं पता है कि आखिर वो कमेटी अभी तक है या ख़त्म हो गई, कमेटी की रिपोर्ट क्या है, रिपोर्ट कुछ आई भी थी या फिर नहीं। उसी प्रकार से कहा गया कि आपकी कमेटी की रिपोर्ट एक हफ्ते में आ जाएगी। फिलहाल वेट करें एक हफ्ते तक। फिलहाल कल का प्रदर्शन जोरदार रहा, आपने कदम से कदम मिलाकर के संघर्ष भी किया। फिलहाल के लिए जय हिंद।